गोरी तेला तेरी तदाई चपाज़ी तकाजिए तेरी दे हो गड़े किस जननीने तो को जनब दियाओं किस जननीने तो को जनब दियाओं आयनमह आभानम ध्यानम समर्भयामिही तद पुरांते हे सीमत भागत महा पुरांटी का ज्यान करेंगे शच्चिदानन्द रूपाय विश्वोत पत्यादे तवे तापत्रय विनाजाय स्री कृष्णाय वयम्लमह यंप्रप्रजंत मनपे तमपे तक्रत्यम गुईपायनो विरहकात्रया जुआभा पुत्रेतितन्मयतया तरभोविने दूष तम्सर्वभोत हिदयम मुनिमान तोस्मी कस्तूरी तिले कम ललाट बटले बच्चस्तले कोष्णी तद बुरांते पे दस्तरूपह पित्ती सुर दिवताओं का ध्यावन करेंगे दीवदनुजनेर नागखगा प्रित पितर गंधर्व बन्नाहो किन्नर रजनिचरा क्रपा करों अभुसर्व एमानिवापा पक्रत पोफदे सोमो राजा विद्वां स्माद मुच्यता स्रीबाल कृष्णायन महा स्रीमत भागवत महा पुरान पसुत्त मायन महा चंदनम्समर्भयामिही पुष्पं पुष्पं माल्याम्समर्भयामि माल्यादीनी शुगंदीनी मालित्यादीनी वेप्रभो मयाहितान पुष्पानी पूजा अर्थम प्रदग्रिय दाम श्री बाल कृष्णाए नमहा सीमद भागवत महा प्रुनाप शुत्तमाए नमहा पुष्पं पुष्माल्याम समर्भ्यामि नेवित्यम निवेद्यामि ओम नाभ्या आजीदं तर्ष्चकुं सीट्स्राओ ध्यव समवर्दता पद्म्या भूमितिसह स्रुता तता लोकान अकल पियन नहा श्री बाल कृष्णाए नमहा सीमद भागवत महा पित्ती सुराए नमोन नमहा नेवित्यम रितुबलं तामूलं दच्छना दिव्यं समर्भ्यामि अम हिरन्य गरभः समवर्दता ग्रेभूत अश्य जातः पत्रेक आसे सदाधार पृत्वीम ध्याम देमां कस्वई देवा हविकाविते अम्मा अम भुर्वा स्वहा तदुब्रांते पित्ती सुरु देवता ब्योन महा आँ देवताभ्य पृत्रविष्चव महायोग महीवचा नमः स्वाहाई सुदाईव देमेव नमो नमः ओम भुर्वाता पृत्रती सुराइ नमो नमः शरभव वचारादे गंदश्चत पृ uspam भुर्ष्व माल्याम समर्भ्यामि पुष्पमाल्यांते नेवित्यम निवेद्यामी ओमनाभ्यायासी दंतर्शकुम्ठिट्स्रों द्योहू समवर्तदा पद्वियां भूमिंतिसाहस रोधा द्दा लोकान अकल भी अन्नाहां बुलिय सद्गुर्देव भगवाने कीजे परमादर्निय सद्धेव परमपुचन अब यहां आने से बंचत है अत्रशीक्रों सीमत भागवत पांडाल में आएं और गुतिय दिवस्की आरती सीमत भागवत महापुरान जी की कुछी छड़ों में प्रयारंब होने जा रही है भागवत महापुरान जी किसे उसके बाद ब्यास पूजन रहमन पूजन उसके बाद आरती हाज जोड़कर पादना करेंगे मत जी बसो देवसुतम देवं कंस चारून मर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णम बंदे जगत गुरों पुलिभागवत महापुरान जी जै ब्यास पूजनम् देविं सरस्वतिं ब्यासं ततो जै मुदिरयेत सुकुलां ब्रह्म विचार सार पदमां माध्याम जगत व्यापिनी वीना पुष्टक धारिनीम भैदाम जान्यांदकार अपहं हस्ते स्वाटिक मालिकां विददतीम पदमासने संसिताम वंदेम तांपरमेश्वरिम भगवतीम बुद्धी प्रदाम सारदाम देवाधीनम जगसर्वं मंत्राधीनम विप्रप्रसादात अजतो जतो हम विप्रप्रसादात ममनाम धेयम ओम बुर्वसा स्रीव्रमन उद्भ्योन वोनमहाम ओम नमप्रमन दिवाय गुब्रमन हिताय जोजगत्धिताय कृष्णाय गुविन्दाय नमोनमा हरियम्मा शस्रशेरे गापुरुगा शस्राक््षा हा गुष्टाणी तृपाद श्याम्रत अंदेवे टृपादूर्द उदेथ पुरुगा पादोश्येहाद भूमिमधो पूराहा तुस्माधि ज्यात सर्भावतारिचाहा शामानी जितनी रे, छंदा गुंसी जितनी रे, तसमाध्य जुस्तस्माध्य शुंशान देहे, रिधा वेशान ओ गया? आरती, नीचे चलो, आप लोग नीचे पहुचो आरती के लिए और महाराजी को माल्यार बनकर आशिवाद पाए ओम सुस्तिन इंद्रो प्रिधस्त्रवाहा, सुस्तिन भूखा विष्व वेधाहा सुस्तिन स्तारिष्व अरस्चने महें, सुस्तिन अब्रहस्पद्रतधातु प्रिधस्वामरुतः प्रश्णिमातरः सुवज्जावानो विददेगु जग्मयाहा अग्निजुवामनभः सूर्च जसो विष्वेणो देवां अवसागमन्यं बद्रंगर्णे विहेशुनियाम देवां बद्रंबशे माश्त्रविजत्राहा इस्तरई रंगई तुष्टवागं सस्तनो भ्रवसे महिदेवहितं जदायो सतमिन्नु सरदो अंति देवाज्यत्रानस्क्राज्यरसंतलो नम्म पुत्राशो जदविदरो ववन्तिमानों सिर्भागवत भगवान किये अरती पापियों को पाप से तरती सिर्भागवत भगवान किये अरती पापियों को पाप से तरती ये अमर ग्रंत ये मुप्ति पंत ये पंचम बेद निराला अब जोत जगाने वाला ये अमर ग्रंत ये मुप्ति पंत ये पंचम बेद निराला सब जोत जगाने वाला ये अमर ग्रंत ये मुप्ति पंत ये पंचम बेद निराला अब जोत जगाने वाला अब जोती जगाने वाला हर नाम ये हर ध्यान ये हर दाम ये जग के मंगल की आरती वुलुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु पाप से हैं कारिशे वल्हारी ये जंक्ति गीत पहवन्पुनीत पापा पमिट्टाने वाला अलिदर सिक्टराने वाला आये ये संद्गीत पावन्पुनीत पापों को मिट्टाने वाला ये जंक्ति गीत पावन्पुनीत पापा पमिट्टाने वाला यह दुग करनी यह दुग हरी दी त्रीमत सुदन की आरिती वल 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 वापियां को पाप से है आरिती शिलाग वगवाल की है आरिती में मगर बोल जगबन वस्थे आरिती जगपंति कौल सद मार्ग बताने वाला ये मदुर बोल जगपंति कोल सद मार्ग बताने वाला कि डिरी को बनाने वाल द आ के खी वाक्ति रह दाट की तु सघ्ञाने वाला को बनाने वाला न ffenनी मी मे बदोल वल वल reflecting ऌक ते रहे le jest लोको पाप दिखने फारिटी, भाग मत लग मारिटी है, आरिटी, आरिटी पाप दिन पल्दार सार भुलिए दराश, ताब तुल सही जान दूरे, हमाँ वावावी से तम न भावे तुमे वा माता सता, तुमे वा बंदू जसता, तुमे वा गया नगरू तुमे वा गरवाव मक पातynnद, अगरारिकी, आरिकी बापि यहां बापि यांद पापिन तू आपि मुझरे विचे निवर्ण मार्फू नो जांदे रंदरक्षगं जांदे रिद्हभी सांदे राबुआ शांति रॉखदया हो शांति ही वनस्वातया हो शांति विश्वे देवा हो शांति प्रम्म शांते हे सरभक्कुम शांते हे शांति रेव शांते हे शामा शांते रेदे हे उष्पई दिवाद वंदनम् आत्मावि वंदनम् आरुग्यार्थे वास्ता निधर्मानि प्रथा मान्याजन्दा तेहना गम्माहिमानः शजन्दा यत्रभूरवे शाद्मामंत्र उष्पांजलिम्ष्मर्पयामिही जो भागुत महापुराणिके श्री व्याजी महराजी की जै हो जै जै श्री लादेश्याद। अपनी अपने श्री नत्वर्वपकर्न योकर्न कारकं बेव्रद्रवासकन कपिसंबेजंती चमालयां रंध्रायन बेंडुड़तल सुध्यन पूर्यन गोपुप्रंदे ब्रन्लारण्यं सपद्रम्डं प्राविसता गीत कीत चाओ स्रीमत भागवतं पुराण तिलकं यत बेश्वान धनम् यस्विनबारमथे समेवममलं ज्ञानं परंगियते यत्रग्यान विरागाय भक्ती सबे सभी स्कृतम् तक्ष्वने पपड़न विशार्या भक्त्या आजाओ जै राते राते को बिंद राते को बिंद राते को बिंद राते को पाल राते को बिंद राते को पाल राते को बिंद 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 राते हिंदे रादे, कोपाल राधे, राधे राधे गुभी, गुषिती राधे, दे राधे राधे, गुषिती रो इंदी राधे को बिंद ना थे, को पाल ना थे को बिंद ना थे, को बाल ना थे को बिंद ना थे, को बिंद ना थे को बिंद ना थे, को बिंद ना थे को बिंद ना थे, को बिंद ना थे प्रतापा मेरे समयतों कलिकों मैं केवल एक बार राम कहें दो और एक राम एक बार राम कहने का कितना फ़ल होता है एक दो भाई थे छूटा भाई पड़ा भाई को इसे को फिर्च तो ठाइए गत्राह लगातु आपा सफपर या ढरा हो ऐसा तो नहीं है मैं बस्तुरा हूं पूचए तो यह दिने हम इस्षोत घ्टाध से ओपना रजांदा ने खाणयों में अ भाई होते प्रिक खेंडल गेल थी जाए दोनों की उम्र पचास पचास बरसकी हो गई और घर में कवतक रेना चाहिए उननचास और पचास पचास की बाद में संकेत मिलता एक्या बन संत कहाई असनीत दसानन चौथे पने जाहें नपकानन बड़े भाई ने छोटे भाई सिक्का कि भीया और जीवन पूरा निकल गया भगवान का भुजनிसी करो चोटे बादा इने दादा जी तुमारे लिए भिमाना आएगा तुम भावं करके जाएंगे बस तुम्हारे बिमान के पेर से लटक करके मैं भी तुमारे साथ चला जाओंगा पुरा लगा अपने गुरुजी से का कि गुरुजी मेरा भाई कभी आपका नाम नहीं लेता भगवाल का भजन नहीं करता गुरुजी आए सो जवर जस्ती एक भार राम सब्दिल कलवा दिया दोनों भाई मरकर के सही मनी पुरी पहुँचे बड़ा तो को लोगों को चला गया लेकि छोटे से यह मराज जी ने पही खाता खुलवाया चित्रकुप्त जी ने कहा कि महराज पूरे जीवन में पाप ही पाप किया है केवल एक बार इसलिए राम सब्द कहा है यह मराज बोली भई कि पहले किसको लिना चाहते हो पाप को या पुर्ल को वो बड़ चतुर था उस ने कहा कि जीवन में पाप में तो नहीं आएगे लाडकों में तो रहना आए तो पहले भौग भौग लो बस ने का कि मुझे तो केवल ये बतादो मेरा पुल्ड कितना है तो मने एक बार राम नाम कहा है तो मेरा एक बार राम नाम लहने का कितना पुल्ड बनेगा दस किलो, पांच किलो, एक किलो, कितना बेट बजन रहेगा यह मराजनी का कि इसको तो मैं नहीं बता सकता तो कौन बताएगा तो मसे यहां से आगे कौन से नगरी है कि मर यह है यमपुरी और यमपुरी से थोड़ा पड़ होगे तो आपको मिलेगी अमरावती पुरी जहां कि राजा इंद्र है तो कि चलो उनसे निले करवाएं लेकिन यम के दूतों को वहाँ जाने का अधिकार नहीं था के बल अकिला यमरा जा सकता था चोटा भाई बोला कि मेरा अंगुष्ट प्रमाण का सरीर चल सकता नहीं तुमारे दूतों को जाने का अधिकार नहीं मुझे लेकर के कौन चलेगा यमराजी ने का बताओ कि तुम अपने कंदे पर बिठालो और मुझे अमरावती लेचलो यमराजी ने सुचा कि तो मजबूर ये लेचलने पड़ेगा सुकंदे पर बिठाला और इंद्र की पास पर पहुचे इंद्र से का कि बताओ एक बार राम राम लेले का फल कितना होता है पुर्ण कितना मेज़ता है इंद्र बोला कि माराज मैं तो देतों से जिदे करने में बना रहा मैंने कैसकता कि एक बार राम नाम लेले का फल कितना होता है तो को तुम से आगे कि बस महरा यहां ब्रह्मपूरी तो कि अपनी पलकी उठाओ आगे तुम लगो पीछे यम्राज लगे का मुझे भी ठाल करके ले चलो इंडर ने पलकी को उठाया ब्रह्मा जी से पूछा कि बताओ तो एक बर राम नाम लेले का फल कितना कि माराइं में तुम सिवाइन में लगारा है अवकि मान सिवाय इटिह सिवाय तो सस्टि et सध्र जपहे अनंग अर्हाते तो बहुत में चुभान का वैजने करते हैं के हमराइं बता हो माराज इसकी व्याक्या तो मैं भी नहीं कर सकता है क्योंके भाव कुभाव अनक आलस हो मरते समय कहीं पापी के मुखार बिन से रामकान निकल जाए तो वो बैकुल टुमासी बन जाता है बजन तो मैं भी नहीं बता सकता कि तुम भी पलकी में लगो आप से बढ़ करके बस बिश्व लोग के चलो विश्व भगवार के पास बिश्व भगवार के पास पहुँच करके और चारो देवतावने पलकी उतार करके पूछा कि मारा ये बता दो एक बार राम नाम लेने का फल कितना है बिश्ट भगवान ने कहा कि पहले से जीव को उठाय करके मेरी अंग को मैं गोदी में बिठालो चारो देवतावने उठाय करके गोदी में बिठाला और पूछा कि मरा अब तो बता दो बिश्ट भगवान बोले कि अब भी तुमारे नेत्रबंद हैं कि तुम जैसे चार देवता जिसकी पलकी में लग गए और साफशत मेरी गोद में आकरके बैठ गया तो मेरी गोद से बढ़कर के कोई पद है क्या तो कलेगों में एक बार राम लाम ने लिका इतना बड़ा फल था परेक्षित ने कहत तो कलेगों जैसे कलेगों तुझे मारूंगा, नहीं लेखिन तुम्हे कारे करना पड़ेगा मैं कहोंगा वहीं आपको रहना पड़ेगा आज से मैं आपको चार स्थान देता हूँ इनों ने चार स्थान दिये अब्यर्थी तस्मदा तस्मई इस्ताना निकल योददौ दूतम पानम स्रिय सुना यत्रधार मचतोर विधा। अब्यर्थी तस्मदा तस्ताना निकल योददौ। चारशितान दिये धूतम कलिदौत कहते हैं जुआ खेले को जहां जुआ खेला जाता हो वहां आपका बास रहेगा धूतम पानम दूसरा इस्ताने जहां मदरा का पान किया जाता हो वहां कलिदौ तुम बास करोगे। हो गई ठीक है महराश तो कलिव का वासरेता है मदरा एक बार कथा हो रही थी सर्दी के समय में कता थी अब तो थोड़ी से अच्छी हो गई तो अब तो सर्दी है तो ज्यादा सैर्दी में भागमत हो रही थी सा दो भाहया आकर कि बैठ गए कथा अच्छी चल रही थी तो एक बोला की भीहां कथा ठीक है क्था थीक है पर प्रक्सारदी लग रही है दूसरा बोला किonta तो तेरी चली जाए कि वे इवफाय बता दूंगा। कैसे? की चलो चलते हैं एक-इक पववा होता है या दा होता है एक-एक पीलो सर्धी बिल्कुल चली जाएदगी। वो दूसरा बोलाा है पगले कहीं दारू से सर्धी जाती है वो बोला कैसा मूर्ख है मेरी तो सौबीगा चली गई मेरी सौबीगा जबीन जा सकती है तेरी सरदी भी नहीं जा सकती है क्या और मेरे प्यारे किसी को कहीं अपनी लक्षवी से दुस्मन हो और अपनी बच्चों से प्रेम नहीं हो पर चती धूतम पानं स्रियह सोला जहान इंसाख की जाती हो जी भद्त्य होती हो वहां कलिको तुपारा बास ठीक है महरे आज़ी और जहाँ बेशर ब्रति की जाती हो तुपारा बास ठीक है महारे चार्टस ता तो मुझे बिल गए लेकिन ऐसा एक भी इस्थान नहीं है कि जहां पर मेरी पूर्टी हो सके पुनस्याश मानाए जात रूप मधाद प्रभो अटतो जितम मदम कामम रहो बेरंच पंचमम चार इस्थान में से एक भी इस्थान नहीं है कि जहां मैं रहे सकूं तो पुनसी आश मानाया एक च्छाखी केक मेरे केनिकल सर दे सकती हो हम मागी है तो हिरन बासान से सोने में मेरा बास दे दीजी पर एक छितने सुचा कि सोना कोई खाने की बस्तू नहीं कोई पीने की बस्तू नहीं यह पेनने की बस्तू है मिल गए है। जब गलताव को सुवल्ल में बास मिल गया बताओ इसमए सुपल इस बीवूति योक का बिभन को बस्वाति आंप头 मेरा वास भख्ष मेरा वास रुष्यों वे नारद मेरा वास तो ये भगवाल के थे कि सुन में तुम्हेर रहता हूं, और राइप परिक्षट ने कले को दे दिये, तो इसमें किस का मान माने तो हमारी संतों ने बड़ा संदर रत निकाला बेश नाख्रूनों से आप कमाई करके स्वर्ण खड़ी दो भगवान का बास बहिया कोई नाराज में तो हो जाना कोई दूदिया बहिया बैठा हो तो दूद में पानी मिला करके कहीं तो मैंने स्वर्ण बनवा एक बार क्या हुए को दूदिया बहिया बीस लीटर पानी मिला दिया करें अब बहुत चतुर थे पर उनकी पत्नी और जादा चतुर वो उसमें से भी छुपकर के दो लीटर निकारें और दो लीटर पानी मिला बहिया कुछ धने कट्टा हो ग भाईया की बच्चे की साधी में गई जो बढ़िया सी भाईया पर धन दे करके नथनी बन वाई और नथनी को पहन करके बुलाबा देने को दिससे इस घर में उस घर में उस नतनी को दिखाती रहे नदी के किनारे गाउं था एक बंदर आया ऐसा उसमें नतनी में टॉब कर दिया तो नत को ले गया और नाक भी फट गई एक ब्रक्च पर चड़ करके उसे ने लेना चाहा ऐसा प्रहका कि नद्दी में जा करके गिरी तब रोकर कि कहने लगी भी आप पानी का पैसर अ कहा jesteśmy नतनी नी बनी दूद मे पानी मिला करके पानी का پईसा पानी में और नांग भटी तो मेरे प्यारी हो कहीं यह धर्म का तुमने धन लिया तो कल्यक कवास और कहीं गीश नाखुन से कमाई करके लिए तो भगवान कवास हो जाता है असकले को इस्थान में दिया आगे चल करके एक रिसी थे रिसी की गले में मरा हुआ सरप डाला चौकि कहीं रिसी को यह दे समझें कि मेरी सिवा करनी पड़ेगी परिष्च लेना चाहा परिष्चत ने सोचा कि रिसी तो बास्तर के तपस्चा में है लेकिन एक बालक देख रहा था तद ही अपनी पिता की गले में मरा हुआ सरप डेख करके इस्राप दे दिया इतलंगने तमार्या आदम तक्ष़के सब तमेहनी मेरे पिता जी के गले में जो मरा हुआ सरप डाला है दक्षत इसम कुलांगारम मेरे पिताजी के गले में मरा हुआ सर्प डाला है तो जाओ यही सर्प साथ बिदिन जाकर कि डशेगा बस तरंत ही वहां से और च्छाती से चिपक करके रोड़नी लगी पिताजी के लेतर खुले विटा क्यों हो रहे हो पिताजी तुमारी गले में किसी ने मरा हुआ सर्प डाल दिया और मैंने भी सर्प दे दिया है कि जाओ यही सर्प से जाकर के साथ भी दिन डशेगा तपस्चा की दिस्टी से देख लिया जाता था कि कौन है डालने वाला ओह वीटा यह तो बड़ा धर्मात्मा राजा है का रहे हैं तब तक अपनी सिर्शिव वह स्वन का मुख टटाया सो निर्मल बुद्धी हुई कि मैंने एक संत का प्राद कर दिया क्योंकि संत का प्राद कोई करता है बोले संत सदाए तीनने नहोने ता को बंस संतों का कभी व्यप्तवान नहीं करना चाहिए एक बार ब्रंदावन की परिक्रमा वे मुक्तिने भगवान से कहा कि महराज मैं संसार को मुक्त करती हूँ ब्रंदावन की गेल में मुक्त पड़ी घवराई मुक्ति कहे गो बिंद से समेरी मुक्ति का को नहीं उपाई मेरी मुक्ति का क्या उपाई बगवान बोले पड़ी रहो या गेल में साद संत चले जाए ओले रज तेरे मस्तक पड़े मुक्ति मुक्ति होई जा किसी संत की रज तेरे मथ्य से लग जाएगी तो मुक्ति तु जीवन भर के लिए मुक्त हो जाएगी तो ऐसे संतों का अपराद परिख्यती पस्यताब कर रही हैं तो तक बट को पहुंचा पूरा पता चला रिश्यों को बला करके कहा कि माराज अपराद बन गया साथ भी दिन मुझे जाना है मेरा मुक्ति का पाय क्या है अच्छा रिलका कि तेरे पास में तो साथ दिवसे खटबांगो राजर से अरे राजा खटबांग के पास में तक के बली ये गड़ी थी खटबांगो नामम राजर से ग्यत्ते यात्वा में हाय सू बहूरता सर्वमो सज्यम गतवानम भयं हरी राजा खटबांगी तो गड़ी में प्यक्ति हो गई तो इस खटबांग कौन था शूर बंस में एक राजा खटबांग को हुवाई एक वर दीवता आई दीवताओं ने कहा कि महराज हम देटों से प्राजा ले चुकी है हमारी आप रच्छा करो खटबांग सेना किसे चले गए और छे महीनी तक दिन रात तरी देटों से युद्द किया और युद्द करने की बात में पिजए देवताओं को दिला करके कहा हम जा रहे देवताओं ने कहा तुमारे बर्दन तो ले जाओ हसकर कि खटबांग बोले के युद्ध में तो हमें बुला करके लाए क्या बर्दन देदोगे लए इस वाँजी तो मांग लो खटबांग ने कहा तो मैं राजाता हूं लक्षभी की मेरे पास में कमी नहीं देना चाहता तो एक बर्दन देदो मुझे ये बता दो मेरी मरतू कितनी सेस और है देवतों ने का कि मारे इसको हम बता तो नहीं सकते लगी चलो प्रयास करेंगे भगवान ने बिस्टू से पूछा मारा आज इसकी कितनी मरतू और सेस है कितनी उम्र और बकाया है भगवान ने का किसकी तो किवल दो गड़ी एक गड़ी 24 मिनट की होती है उसकी 48 मिनट सेस है कटवांग से का कि मारा इम्रतू तो आपकी किवल दो गड़ी रे गए तो कोई सिंता ने और वही बैठ करके योक्रिया के द्वारा भगवान को प्रहमाल में ध्यान लगा करकी चिंत मन किया प्राणा को छोड़ दिया प्रहमरत को खोड़ते हुए सीधा साकेत लोग गए तो पताओ दो गड़ी में मुक्ती मिल सकती है तो राजल तो मारे पास में तो साथ दिवस है लेकल मुक्ती मिलेगी काई से और संतने के संगला गिरे तेरी अच्छी बनेगी संतने के संगला गिरे तेरी अच्छी बनेगी के विक्री बनेगी अच्ची बनेगी तेरी फिक्री बनेगी ओई तेरा हड़ो भागिले तेरी अच्ची बनेगी ओई तेरा हड़ो भागिले तेरी अच्ची बनेगी अच्ची बनेगी अच्ची बनेगी तादा से तो एक अच्ची बनेगी अची बनेगी तेरी बिकडी बनेगी तेरी अची बनेगी वो इस तेरा बड़ो बाकरे तेरी अची बनेगी संतर संतर करे पुन्य कमाई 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 पुन्य कमाई गया पुन्य कमाई गया पुन्य कमाई वो इस तेरा बड़ो बाकरे तेरी अची बनेगी वही तेरा बड़ों भागे, तेरी अच्की बने के, संदन के संग लागे, तेरी अच्की बने के पुभो जी की बने गई, पैलात जी की बने गई अच्की बने गई, पैलात जी की बने गई अरि सुपिर मेरी जापिरे, तो ही अच्की बने गई अच्की बने गई तेरी अच्की बने गई अच्छी बने की तेरी दिखिली बने जी ओ तुरा और वाजर ले तोरी अच्छी बने जी ओ तुरा और वाजर तेरी अच्छी बने अच्छी बने जी दिखिला के तेरी अच्छी बने तसत बिले को शाले तच्छी बना आपना जारा तूचा किया, तो दिया जिल्दाना, पोरी संत भर्वान की देहा, आज ये संतों की सड़े में चले जाओ, तुमने संत का अपराद किया है, और बास्ते में संत का कहीं अपराद हो जाए, तो भगबंद का अपराद तो हो जाता है, और ऐसे संतों को कोई सताता है, तो भगबंद क्या करते हैं, कता को याद मत भूलिया ना, एक वर किसुरी जी ने पूछा कि बेटा हलमंत लाल, पूरी लंका चले करके नश्ट हो गई, लिगे तेरी पूछ नहीं जनी, हस करके हर्मान जी ने पूछा, कहा कि मा, बेरी पूछ किसुरी जी ने कहां बेटा, बोली लंक जला के जली भी नहीं, हनमंत भी चितर है, पूछ तुमारी, और कौन सा जादू राजेस भरा, हस पूछते हैं, मिथलेस कुमारी, तेरी पूछ में ऐसा कौन सा जादू था, कि इतनी बड़ी लंका चले करके नश्ट हो गई, तेरी लंका में तो पावक लगा, तो बेटा पावक माली अगनी, अनल माली अगनी, आग माली अगनी, ये तो पर्यावाची सब्द हैं, आर्थो तो ये कही है, नई मा, पावक बड़ा होता है, अनल छोटा होता है, अगनी छोटी होती है, तो बड़ी अगनी में भी तेरी प्रताब से और राम जी के प्रताब से और रावल के पाप से पूरी लंका जली तो कि इतनी बली लंका में तेरी पूछ क्यों नहीं जली कि उसमें तो जी कौन सी अगनी लगी बोले राम रोस पाबक सो राम जी के रोस रूपी पाबक में लंका जली तो उसमें तेरी पूछ क दो नहीं जली मैं बहारतवर्स में कोई ऐसी मा है जो अपने बेटे की पूछ को जला दे तो बेटा यह अगनी तेरी मा कैसे है हनु contar जी बोले कि इस अगनी तु मेरी मा नहीं है पर जिस कि मैंने सुचा कि जिस पावक में मेरी माता कि सुरीज जी का बास है तो हनमांत जैसे बेटा की पूछ क्यों जल सकती है कि सुरीज जी रिकार वीटए यह तुम पहली यां बुजा रही हो है ठीक ठीक सी पता तुमारी पूछ क्यों नहीं जनी का कि माता जी तुम्हें पता है कि संसार में पूछ किसकी जलती है हनुमा जी कहने लगे बोले कप रागव यागए है पीछ पूछ रहे से है भारे लेकिन बानर को भला पूछ तकोन स्रीराम के पीछ है पूछ हमारी यह पूछ की बड़ी विस्षिस्ता है थोड़ा से इसको देखना पूछ की बड़ी विस्षिस्ता है पूछ घट भी जाती है पूछ बड़ी जाती है एक हीरो और बांगी की ये साव जीरो तो ऐसे लोगों की पिर पूछ गटती है राम जी को आगे लेकर के पीछे तुम चलो तो संसार में तुमारी पूछ बढ़ेगी मैं मारा जागे राम जी बोले कब राग अगे है पीछे पूछ रहे सहभारी और बानिर को भला पूछ ता कौन? लेकिन स्री राम के पीछे पूछ हमारी अच्छा वेटर बात ये थी हाँ कि ये पूछ की बड़ी पिसिस्ता थी पूछ गट भी जाती है बड़ी भी जाती थी जब लंका जल गई तो रावन खीज गया रावन ने अपनी चत्रगनी सेना से कहा कि जाओ उस बंदर को जिन्दा बुर्दा पकल करके मेरे पास मिला और चत्रगनी सेना गई हनुमांजी ने सोचा कि चत्रगनी सेना से एक आदे भी लड़ता सकता नहीं हनुमांजी चुपचा बैठ गए और चत्रगनी सेना ने चारो तरफ से हनुमांजी को घेर लिया हरुमान जी बिल्कुल नहीं बोले लेकर हरुमान जी ने पूछ बढ़ाई या पूछ बढ़ा करके चटरंगनी सेना को चारो त्रफ से लपेटा और लपेटे करके पूछ को गोमाया सो हातीन से हातीन लडे रथन से रथ चिंगार देखो लखल लड़न हनुमान की हाती से तो आती बढ़के मर गई और रथन से रथ टूट गई पूरी से ना साप संबधा ता पोचा के रावण के पास में कि माराज चत्रंगनी से ना बिलकुल नस्ट हो गई रवणी बोला क्या मूर्ग हो चत्रंगनी से ना मर कैसे सकती है कि माराज इस बंदर के सामने ठेलना बड़ा बुस्किल का काम है तो क्या मूर्ग थे चोर हमला करते पीछे से लड़ते संबधा ता बोला कि बारा जाने बाले तो थोड़ा बहुत लड़े भी और पूछे पूछ अरे चुपराव में तुम्हेरा पूछ का नाम नहीं सुनना चाहता राबड़े ऐसा खीचा से इसने अमर सेना को पहुछा दिया क्या के लंका में कुछ अमर सेना भी थी अमर सेना गई सो बिबी सर जी ने राम जी से का कि बाराज अमर से ना आ रही है और अमर से ना से युद करते रहो मनना तो नको है ने हनुमान जी बोले कि युद तो करेंगे कि हमारी है कोई अमर ही नहीं है कि मैं हूँ अमर माता कि सुरी जी ने बर्दान दिया है अजर अमर गोन नेद सुत थो तो तुम करोगे क्या वो तो अमर है तुम तोशनि हो हनुमान जी चले तो हाथ में गदाभी नहीं लिए लक्षमान जी बोले देखो già करें देखो बैठोह देखो, हनुमान जी गए, सो बीच युदिस्तल में बैट गए, और चत्रगनी सेना आई, सो हनुमान जी ने सूचा कि लड़ने से तो काम चलेगा नहीं, सो अपनी वोई पूछ फिर बढ़ाई, लांगी लूम लपेट, और लहनुमान जी लड़े, और लहनुमान जी अब हनुमान जी आकास में उले, आकास में उले करके गृत्वा करसर सक्ती का भीदल करकी ऐसी सेना को फैका, कि आकास मंडल में चले गई, उतर करके नीचे नहीं आए, हनुमान जी उतर करके नीचे बोले, कि राम जी ने तो संकल्प लिया है, निसे चरहीन कराओं मही, मही मानि प्रत्वी प्रत्वी को निसांचनों से जिने करने का रमजी ने सिंकलप लिया आए और तुम आकास मंडल में बनी रो हमें कोई जिंदा नहीं संबादाता पोचा रावड के पास में कि मारा पूरी सेना बिलकुल लास्ट स्वाफ खीज करके रावड बोला जूट बोलते हो अमर सेना मर कैसे सकती है संबादाता बोला कि मारा पढ़ने का तो पता नहीं जाते हुए देखाए लेकर लोटते नहीं देखा कब बंदर के बंदर होई खीज करके रावड आया कुछ बंदर को मैं ही देखूँगा तो हनुमान जी बैटे थे तो लत्व आगे आया और इधर उदर आया पीछ से आ करके पूछ पकड़ ले इसके पूछ को तोड़ करके रहूँ बड़ी तागत में अब वो सोच रहे कि जब बंदर मुड़े गा तो पूछ तूटेगी और पूछ से उनको पैर ज्यादा था बड़ी जोर से तागत लगा करके पैर जबीन पर लगा करके और संकर जी से कह रहे हैं ए बगवाविन संकर या बंदर की पूछ जल्दी तूट जाए थोड़ी साइथा तुम कर दे राबर सुच रही कि बंदर मुड़ेगा तो पूछ तूटेगी लेकिन न तो हनुमान ज लड़े पहले की तरह हनुमान जी आकास में ओड़े राबर ने और जोर से पकल लिया कि ये बंदर की पूछ तूट जाएगी ये ओड़ी जाएगी पूछ रहे जाएगी मेरा तो बैर पूछ से ही है लेकिन पूछ तो नहीं तूटी और पूछ के साथ मैं राबर भी आकास होतो कि और पहुंचा अब राबर संकर जी सि कहने लघा कि है भगवार्य संकरण की पूछ तूट नहीं जाबैं या हमारे हाथ से च्छूट नहीं जाबैं यह वारा क्या होगा धर्वति के नाकास की हम कहीं कि नहीं पहले कह रहा था और तोट या अभ के रहा है बागवान हनمा쟁े, ने सूछा कि कई इसको भी बें गुड़ता करसा सकती है क Birthday करकी पहुंचाता हूं तो राम जी का संकलब का दुरा रहे जाए ज़िए कि वो किसको मारेंगे हनवाँै ने सूचा कि मेरे उपर कलंक आ जाएगा सः दर्श करके रावन को नीचे रख़दिया तो हल्का यिद्द कर लो का हल्का यिद्द कौन सा है कि मुष्ट का यिद्द कर लो हनुमान जी ने रावण से का पहले तुम दे लो बाद में देने लाए कि बचे के नहीं बचे हनुमाजी ने फीठ की, रावण ने ऐसा मुष्का लागा, ऐसा मुष्का लगा, वावण जी सह distintos, vogacăने उल्स पर अपना घूसा उठाया, मुष्माजी उठाया, हो जाओ रावण, रावण ने पीठ की इस ब्रह्मा जी ने हाथ पकड़ लिया, क्या करते हो, तुमारे मुष्टका से रावण बचेगा नहीं, रामजी का संकलब कैसे पूरा होगा, तो क्या करो मुझे प्रण को पूरा करने के लिए देना तो पड़ेगा, तो क्या दो इसस सच कह रहे हैं कि बिल्कुल सच तो प्रण को पूरा करने के लिए देना हो तो पड़ेगा कि दे दो रावन ने क्या किया कि मुष्ट प्रहार बज्जर समलागा और हलुमां जी क्या करें मुठिका एक महा का पे हनी और रुदिर अबमत धर नीड़न रक्त की धार उदर से निकल करके बाहर आई हनुमां जी गवड़ाय कि हे राम जी रावन मर नहीं जावे यह हमारे मत्य कलंक लग नहीं जावे आज इसकी रक्षा तुब करना रावन होस में आया कि हो गया युद मारे मैं आपसे नहीं लग सकता हूं और बताओ ऐसे हनुमां इन हरी करपा मिले नहीं संता कि यह किशी संत का दरसर हो जाए तो भगवान की बिशेस करपा और एक चेकर लिखा हुआ है का पुन्न पुञविल मिलहिन संता इसका क्यारत है कि तुमारे घर में किसी क संत का आगवन हो गया तो तुमारे तुमारे पूर्व जों के अनेक प अपदारपन होता है। बोली स्री संत भगवार ने की जेहो ऐसे संतों का तुम तरसकार करोगी तो तुम्हें क्या नर्क में नहीं जाना पुलेगा परिक्षत निकाते मारे मेरा उद्भार का बस संतों किसले में चले जाओ सुकते भगवार को आमध्यत किया उच्छासर आले करके कहा महराई बेरी बिक्तिक उपाय का बस राजाने आप मुक्ति का पर यही आप थोड़ा साब्दान होकर कि आप कथा कुछ समर्ण करिया मुक्ति मिल जाएगी जित आसनों जित संगों जित इंद्रिया कल्ब ने आपको बता दिया है एक आसर पे बैठ करके कथा स इनल रहे है तब कहा कि महरा यह बताओ यह संसार की उत्पत्ति कैसे होई सुग्देव जियसकर के कहने लगी राजल समसे पहली यह जले ही जले जलमे कुछ महिं है तब ब्रमाल्ड की सक्ति एकत तो है को कि या सरीर से सक्ति निकल जाए तो ये सरीर किसी मतलब का नहीं है क्याते न वह ये बाकी सक्ति तो चले गई वो सक्ति सरीर से चले जाए तो ये सरीर किसी मतलब का नहीं है तो ब्रमाल्ड की सक्ति ने और अपने हाथ को मला जिस से एक बालक निकला या बालक का नाम बिश्टू रख दिया सक्ति ने कहा कि हमें संसार की उत्पत्ति करनी है तुम हमारे साथ बिबाद संसकार करिये तुम मेरी जन्मदात्ति माओं माओं पुछत्र का कैसा सम्मन दे कि ने तुमें करना पड़ेगा ने मैं तो नहीं करूंगा तो मैं तुमें मार दूंगी मेरन अच्छा है तो बिश्ट को मार दिया तोने हाथ मला एक बेटा पैदा किया जो ब्रमा यही सब्रमा से कासर ब्रमा को भी मार दिया तीसरी बार हाथ मला जिसमें से एक बालक निकला वो है सिव तुम मेरे साथ बिबा करो नहीं दो भाईयों कितने तुम्हें भी मार दूनी मैं आवसी बिबा करूंगा लेकिन मुझे दो बर्दान चाहिए